नमस्कार दोस्तों, RS designer stitching में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में ब्लाउज का बैक नेक डिजाइन बनाना बताएंगे। तो इस तरह देखिए इसका हमने गला तैयार कर लिया है। अब इस पर जो डिजाइन है उसे बनाना बताएंगे। तो यहाँ पर लिया है हमने, देखिए चौदह इंच आएगा पूरा, नीचे से तैयार है, आधा इंच ऊपर शोल्डर में जाएगा, साढ़े तेरह इंच तैयार लंबाई होगी, शोल्डर साढ़े पाँच इंच लिया है, गले की चौड़ाई ढाई इंच ली है और इस तरह से गले का निशान कर दिया है। पाइपिंग लगाकर गले को हमने तैयार किया है। तो इस तरह आप सिंपल गला तैयार कर सकते हैं। उसके बाद इस पर डिज़ाइन है, डीप अपने हिसाब से रख सकते हैं। साढ़े दस इंच हमने लिया है, थोड़ा सा साढ़े दस इंच से ज़्यादा ही आएगा, लगभग ग्यारह इंच ले लेना है। आप अगर साढ़े दस बनाना चाहते हैं तो ले सकते हैं। अब पट्टी तैयार करनी है डिज़ाइन के लिए। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन और सिंपल गले पर इस तरह से इसे डिज़ाइनर बना सकते हैं। तो गला हमने देखिए इस तरह से तैयार किया, उसका मेजरमेंट भी बता दिया। अब यहाँ पर डिज़ाइन जो है उसे आप देखेंगे कैसे बनाना है। तो ये इस तरह पट्टी तैयार करना है और दो दो इंच की कट कर लेना है। उसके बाद देखिए इसको गले पर लगाना है। अब इस तरह से ये गले पर लगेगी। पूरे गले पर जितनी चौड़ी पट्टी है उतना ही गैप देंगे एक दूसरे के बीच में और एक बराबर से पूरे गले पर इसको लगाएंगे। और जो ये नाप है डीप नेक के अकॉर्डिंग आप थर्टी टू से थर्टी सिक्स साइज़ तक ये नाप रख सकते हैं। अगर बड़ी साइज़ है इससे तो फिर थोड़ा सा अपने हिसाब से लंबाई चौड़ाई जो है तो वो बढ़ा लेना है। अब देखिए इस तरह से एक बराबर से ही पूरे डिज़ाइनों को पहले ये डिज़ाइंस पूरी करेंगे। तो इस तरह देखिए इसे पूरे गले पर लगा दिया है। इसे लगाने के बाद अब हमें तैयार करनी है डोरी। तो ये डोरी के लिए हमने कपड़ा कट कर लिया है। देखिए इस तरह से सिलाई लगा देंगे, फिर इसको पलट कर तैयार सीधा करना रहेगा। तो ये हमने सिलाई लगाई। अब देखिए डोरी को पलटना है। अब जो डिज़ाइन इसके बाद है उस पर डोरी से ही है। डोरियाँ जितना गला है पूरे गले पर ये रहेगी और दो डोरियाँ लेनी है। जितना पूरा गला आएगा उससे डबल लेनी है। तो इस तरह से इसे पलटना है।
एक डोरी हमने पलट कर तैयार कर ली है और एक देखिए यहाँ पर इस तरह से कैसे पलटना है वो दिखाएंगे थोड़ा सा। तो इस तरह से पलट लेना है पहले डोरी को बनाकर, जैसे डोरी गले पर बांधने वाली जितनी साइज़ की लेते हैं, जितनी पतली वैसे ही इसे बनाना है, उसी तरह से बिल्कुल बना लेना है। ना ज़्यादा मोटी रखना है ना ज़्यादा पतली। इस साइज़ की डोरियाँ देखिए बनाकर तैयार करना है। दूसरी भी हमने तैयार की थी, दो डोरियाँ इस तरह देखिए साथ में लेंगे और इस तरह यहाँ से इसको रखेंगे और फिर इस तरह से इसको क्रॉस करते हुए डिजाइनें बनाएंगे। डिजाइनें थोड़ी बड़ी बड़ी बनाएंगे जिस पर दो मोतियों के हिसाब से इसके अंदर मोतियाँ लगानी रहेंगी और दो मोतियों के हिसाब से थोड़ी सी बड़ी बड़ी डिजाइनें इस तरह क्रॉस करेंगे और पूरे गले पर ये डिज़ाइन इस तरह से बनाते जाना है। तो इसी तरह से पूरे गले पर बना लेंगे। देखिए गला हमने पाइपिंग लगा कर ही बनाया है, इस पर बुकरम का यूज नहीं किया है। आप चाहें तो गला अपने हिसाब से तैयार कर सकते हैं। पाइपिंग वाले गले पर भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं और बुकरम लगाकर अगर तैयार करते हैं बुकरम पट्टी तो उस पर भी ये डिज़ाइन बना सकते हैं। तो इस तरह आप सिंपल गले से डिजाइनर गला प्यारा सा डिज़ाइन पैटर्न निकाल सकते हैं गले के लिए। तो देखिए अब इस तरह से हमारी डिज़ाइंस यहाँ पर लास्ट तक कंप्लीट हुई। अब इसे कट कर देंगे। थोड़ी सी हमारी डोरी बची है, ज़्यादा नहीं बची है। तो ये डिज़ाइन देखिए हमने इस तरह से बनाई। अब इसके अंदर हमें मोतियाँ भरनी हैं। डिज़ाइनें थोड़ी सी देखिए बड़ी बड़ी क्रॉस की है, तो दो दो मोती इस पर इस तरह से लगाएंगे। दो मोतियों के हिसाब से ही हमने ये डिज़ाइन बनाई है, थोड़ा सा इसका लुक अलग आएगा। छोटी अगर बनाते हैं तो एक मोतियाँ उसमें डाल सकते हैं, छोटी छोटी सी डिज़ाइन को अगर क्रॉस करते हैं तो। देखिए इस तरह दो दो मोती पूरे पर करके लगाएंगे। तो इसी तरह से हमें पूरे पर दो दो मोती करके एक साथ में ही दोनों मोती डालकर इस तरह लगा लेंगे तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा। और दो बार धागे को दो तीन बार से अच्छे से निकाल लें तो फिर ये खुलेगी भी नहीं। तो इसी तरह पूरे पर हमने देखिए लगा लिया है। अब ये जो पट्टी वाली डिज़ाइन है इस पर हमें डोरियाँ डालनी हैं। तो ये डोरी पर लटकन बांध ली है, दो ये गोल्डन लटकन ली है। और देखिए एक डोरी यहाँ से इस साइड जाएगी और एक उस साइड, दोनों साइड दोनों अलग अलग डोरियाँ लेनी है। यहाँ पर भी इसको बांधना रहेगा। तो इस तरह से डोरियों को डाल लेंगे। तो अब इस साइड इसे ले जाएंगे और दूसरी जो लेंगे इस साइड डाल देंगे।
तो देखिए हमने दोनों साइड से डोरियों को डाल दिया है। अब यहाँ पर इस तरह से डोरी को बाँध देंगे और ऊपर डोरी को पर सिलाई लगाना होगा तो जब शोल्डर जॉइंट करेंगे तो उस पर सिलाई लग जाएगी। तो इस तरह देखिए इसे बाँध दिया है। अब लास्ट में इसका प्लेट्स बना देंगे तो गला हमारा तैयार हुआ। तो इस तरह आप प्यारा सा पैटर्न तैयार कर सकते हैं बहुत ही कम टाइम में और लुक भी काफ़ी प्यारा है, आ रहा है। तो इसी तरह से डिज़ाइनें आप चाहे तो ये राउंड गले, हल्का सा हमने गले को पाँच शेप दिया है, आप राउंड गले या पान गले पर इस तरह से डिज़ाइन से बना सकते हैं। तो डिज़ाइन बन के हमारा तैयार हुआ। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। धन्यवाद।